गाजा से इस वक्त की एक और बड़ी ख़बर सामने आ रहे हैं इस रेलें हैं गाजा में जबदस्ट बंबारी जाने, गाजा के नुसिराथ में आईजीएट ने शर्णार्थी क्याम पर हमला किया इस हमले में कम से कम अठारा लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है जब कि काई लोग खायल बताए जा रहे हैं दूसरी रात बध्य गाजा में शरणार्थी कैंप है जिसमें बड़ी संख्या में लोग रह रहे थे तो इस्वैल का ओपरेशन हमास जारी है दूसरी तरफ हमास के लड़ाकों से भी उसे कड़ी टकर मिल रही है धाई महीन इसे जारी स्युदकांत कब होगा कहना मुश्किय है लेकिन हर दिन हो रहे हमलों में सबसे ज्यादा नुकसान आम लोगों का हो रहा है कहावत है कि इश्क और जंग में सब जायज है पर युद्ध की ये तस्वीरे इस कहावत को जूठा साबित कर रही है आश्याने खंदहर में बदल गई है जहां तक जिधर तक नजर जाती है मलबा ही मलबा पिकरा पड़ा है पंबारी और हमले के बाद की ये तस्वीरे इन लोगों का दर्द बया कर रही है जमीन पर पड़े बच्चों के खिलोने से हमले से तबाही का अंदाजा लगाया जा सकता है इमारतों की धेर से निकलती ये लाशें युद का मनजर बता रही है ये तस्वीर कहीं और की नहीं बलकि घाजा के शरनार्थी कैम्प नुसिरात की है इसरेल पर आरोप है कि उसने सेंट्रल घाजा के शरनार्थी कैम्प पर हमला किया है जिसमें 18 से जादा लोगों की मौत हो गई है हलाकि इसरेल ने इस पर कोई टिप बड़ी नहीं की है इसरेल ने घाजा पर ये हमला 23 दिसंबर की रात में किया हमले का वीडियो देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इसरेल घाजा का नामुने शान मिटाने में जुटा है इसरेल घाजा के हरे कट्डे पर निशाना बना कर हमला कर रहा है इसरेल घाजा को दुनिया के मैप से हटाने की कसम खाई है इसरेल घाजा के किसी एक जगय को निशाना नहीं बना रहा बलकि वो चुन चुन कर उसकी रीड की हट भी तोड़ने में जुटा हुआ है इसरेल दिन घाजा बॉडर पर मौझूद रफा कैम पर भी 24 दिसंबर की राद दो बज़े के आसपास हमला किया जिसमें कई लोगों की गायल होने की खबर है उत्तरी घाजा की बड़ी इमारते हों या दक्षने घाजा की कैम इसरेल सब को मलबे में मिठाने की कोशिश में लगा हुआ है फियह होले साथ ने गामट ताइरात असरेली आ बगस्फ पर मंजल अमर बलगूफ अच्ना के लिए क्ल अमंटिगे सरे अच्छिए को जीना निजभी वर शुफना लिस दमार लिए इनत शायत हो इसरेल ने घाजा को पूरी तरह से धेर लिया है वो दक्षन से लेकर पश्चन और मध्ध घाजा में हमला कर रहा है नुसिरा रफा से 32 किलोमेटर की दूरी पर है घाजा के हालत अब बहुत नाजुक है इसरेल अपने उपर हुए हमले का बदला लेने में पीछे नहीं हटेगा और शायद यही कारण है कि वो आम लोग और सैनिक में फ़र्क नहीं कर पा रहा है इसरेल ने साफ कर दिया है कि वो जब तक हमास का नाम और शांत नहीं मिटा देता तब तक वो शान्त नहीं बैखने वाला गाजा की हालत को देखते हुए मान भी अमदाद के दहत वहां लोगों के लिए राहत समत भी पोचाई जारेश संयुत राश्र के मुदाब घाजा में अकाल का खत्रा बढ़ रहा है और अगर हालात ऐसे ही रहे तो वहां लोगों को दाने दाने के लिए मौताज होना पड़ेगा और इसका बच्चों पर असर सबसे जादा होगा 78 दिन से जारी जंग में घाजा ने अब तक अपने 20,000 से जादा लोगों को खो दिया है और अभी भी वहां हम ले थमने का नाम नहीं ले रही है IDF यानि इस्रेली डेफेंस फोर्स के प्रवक्ता की उच से कहा दिया है कि घाजा में भारी मात्रा में हत्यार है दाराज दोफा में हमारे सैनिकों ने ऑपरेशन के दौरान स्कूलों को स्कैन किया इस दोरान हमास की नौसेना कमांडो 31 से सम्मंधिन रॉकेट, उपकरा और दूसरे हत्यार पाए गया इस्रेली बलोने जमीनी युद्ध के दोरान हमास की एंटी टैंक मिसाइलों और रॉकेटों सहे लग भग 30,000 विस्फोटक और गणों को भी नश्ट कर दिया है या उनको जब्द कर लिया है पर अब बड़ा सवाल है आगे क्या इस्रेल हमलों से घाजा के दुर्धशा करने में चुटा है और ऐसे में हमास का समर्थन करने वाले लोगों में गुस्सा उबाल पर है वो किसी भी हालत में नेतन्याहू को माफ़ नहीं करने की शबत ले रहे हैं ओरी दुनिया में इस युद्ध को लेकर प्रदर्शन हो रहे हैं लोग घाजा के समर्थन में सड़कों पर उतर रहे हैं लोगों में युद्ध को लेकर गुस्सा है ये यमन है यहां लोग हजारों की संख्या में इसरेल के खिलाब प्रदर्शन कर रहे हैं और साथ ही अमेरिका के खिलाब भी नारे बाजी हो रही है वहीं जकारता में भी लोगों ने अमेरिके अम्बसी के बाहर खड़े होकर जम कर नारे बाजी की और फेलिस्टीन का समत्थन किया इनिला बंतुक बहुआ किता पदूली तादब वागा किता दी पलेस्टीना या करना इसु इसु इनला इसु कमानुसियाण या इसरेल हमास युद्ध के दौरा पिछले 24 गंटे में मारे गए लोगों की बात करें तो यहां अकड़ा करीब 200 के करीब है इसको लेकर अमेरिकी राश्टरपदी जो बाइडन ने इसरेली प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू को फोन किया और हालातों के भारे में जानकारी ली है घाजा में इसरेल का अक्रमार्ण हाल के इतिहास में सबसे विनाशकारी सैन्न अभियानों में से एक रहा है जिसने घाजा के 2.3 मिलियन लोगों में से लगभग 85 फीसदी लोगों को बेघर होने के लिए मजबूर होना पड़ा है सैयोक्त राश्टर और अन एजेंसियों के सब्ता एक रिपोर्ट के अनुसार घाजा में आधे मिलियन से अधिक लोग यानि आबादी का एक चौथाई भूख से मर रहे है हमास के कर्टूतों का नुकसान आम फिलिस्तीनी मौत और तबाही के दोर पर बुगत रहा है इन हमास लड़ाकों की संख्या ज्यादा से ज्यादा 30 से 40 हजार बताई जा रही है लेकिन इनकी वज़े से करीब 30 लाख के आबादी खून के आसूर हो रही है जिनका कोई कसूर नहीं है बच्च, महिलाओं की मौतों के खबर ने पूरी दुनिया को जड़ जोर कर रख दिया है लेकिन ना तो इस्रेल हमला करने से रुख रहा है ना सीस फायर के लिए तैयार है ना ही हमास प्रतिकार से रुखने वाला है इस वीच घाजा है जो जल रहा है दिन, हफ़े, महीने और अब दो साल बदलने जा रहा है